फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम चार स्टॉक को साथ में डिस्कस करेंगे। हम बात करेंगे adani power लिमिटेड की और साथ में हम बात करेंगे reliance industries की। और अगर आप बोनस में इंटरेस्टेड है तो आज हम एक ऐसी कंपनी को डिस्कस करने वाले जो शानदार बोनस देने जा रही है। तो पूरा वीडियो देखें, उसको आपको अच्छे से समझ में आएगा क्या आपको इस बोनस के लिए इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए। साथ में एक कंपनी को और डिस्कस करेंगे जो आपको डिविडेंड देने जा रही है। बहुत ही पुरानी कंपनी है और शानदार डिविडेंड आपको देने जा रही है। इनका ट्रैक रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है। तो इस वीडियो में हम चार कंपनियों को साथ में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, adani power से बहुत सारी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, जिसकी वजह से अब अदानी ग्रुप में शानदार तेजी का वातावरण बना हुआ है। तो क्या इस समय हमें adani power में निवेश करना चाहिए? आने वाले समय में इसका लॉन्ग टर्म टारगेट क्या रह सकता है? और reliance industries इस समय बहुत तेजी से आगे भाग रहा है। ये यूं कहे कि इस बार जो तेजी बनेगी इसको लीड करेगा reliance industries. पिछली बार जब बाजार में शानदार तेजी बनी थी उस समय reliance industries बिल्कुल नहीं दौड़ा था, लेकिन इस बार reliance industries कमाल कर सकता है। इसके पीछे वजह है बहुत सारी गुड न्यूज क्या है उनको भी डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या आने वाले समय में reliance industries हमें अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट अपने के ऊपर रिटर्न दे सकती है। तो सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले हम बात करेंगे adani power लिमिटेड की। तो अभी करीब पौने दो बजे का टाइम है। स्टॉक आज ओपन हुआ 133 पर, इसकी हाई बनी है 142 की, लो है 132 का और फिलहाल स्टॉक 138 पर है, जहां पे हमें करीब 4.96% की यानी 5% की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। और स्टॉक लगातार काफ़ी समय से दौड़ रहा है। इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो 20 अगस्त 2021 को यानी एक साल पहले की इसकी परफॉर्मेंस मात्र सेवेंटी सेवन रुपीज़ के आसपास स्टॉक था, वहां से लगभग दुगना हो चुका है। अगर सिर्फ एक महीने के इसके रिटर्न को हम देखें तो 116 की प्राइस थी 7 मार्च को, अब आप देख लो 138 तक पहुंच गया, तो काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुका है स्टॉक। आज इसमें वॉल्यूम में भी शानदार बढ़ोतरी है। पिछले एक महीने पहले इसका 4 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, 1 वीक पहले 3 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम होता, कल 3 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, लेकिन आज अभी पौने दो बजे के आसपास 6 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम हो गया। तो जबरदस्त खरीदारी हो रही है लोगों की इसके स्टॉक के अंदर। यहाँ पे जो सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है, adani power ने एक एमओयू साइन किया है आईएचआई के साथ में और साथ में कोवा कंपनी के साथ में। तो ये दो कंपनियों के साथ में एक इन्होंने एमओयू साइन किया है और इसकी वजह से यहाँ पे शानदार तेजी का वातावरण बन गया है। इससे एक बात समझ में आ रही है कि कंपनी लगातार बहुत सारे एमओयू साइन कर रही है और बिजनेस पार्टनरशिप कर रही है, अपने कारोबार को तेजी से आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है। इससे पहले एक अदानी ग्रुप के मैनेजमेंट ने एक बड़ा निर्णय लिया। अदानी ग्रुप की जो 6 सब्सिडरी कंपनियां हैं उनको मर्जर किया जा रहा है अदानी ग्रुप के adani power के अंदर। तो adani power एक बहुत बड़ी कंपनी बनने जा रही है। तो इसमें जो 6 कंपनियों का मर्जर होगा उसमें है Adani power Maharashtra limited, Adani power Rajasthan limited, Adani power Mundra और साथ में Udupi power corporation limited, Raipur energy limited और रायगढ़ एनर्जी जनरेशन लिमिटेड। ये अलग अलग सब्सिडरी कंपनियां पावर सेक्टर की, जो अदानी ग्रुप सबको मर्जर करके अब adani power में लाना चाहता है। तो आप समझ लो ये एक बहुत बड़ी कंपनी बनने वाली है और इसीलिए मैं कहता हूँ कि इसमें मौका है, आप खरीदारी करें। वैसे तो ये स्टॉक मैंने आपको लगातार सजेस्ट किया है, जब इसकी प्राइस हंड्रेड रुपीज़ से भी नीचे थी, यानी सत्तर अस्सी रुपये के आसपास मिलता था स्टॉक, मैंने कहा था ये एक बड़ा मल्टी बैगर है और डेफिनेटली ये मल्टी बैगर स्टॉक बनेगा। कंपनी के अगर फंडामेंटल आप चेक करना चाहते हो तो कंपनी का मार्केट कैप फिलहाल five fifty thousand nine hundred sixty nine crore rupees का है। इसका P ratio forty point one three का है, PB ratio three point eight nine है, इंडस्ट्रीज का पी निकल के आता है ट्वेंटी पॉइंट थ्री नाइन का और इसका ईपीएस है जीरो पॉइंट सेवन टू का, आरओई इसका ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स है और बुक वैल्यू thirty four point seven two की है। तो काफ़ी अच्छे फंडामेंटल है। अब कंपनी के अगर प्रॉफिट को हम देखें तो दिसंबर 2020 में कंपनी ने 289 करोड़ रुपीस का लॉस किया था, लेकिन मार्च में कंपनी को 13.13 करोड़ रुपीस का मामूली सा प्रॉफिट हुआ। जून में प्रॉफिट बढ़कर 278 करोड़ रुपीस तक पहुंच गया। सितंबर में फिर से कंपनी लॉस में आई 231 करोड़ रुपीस के और दिसंबर 2021 में कंपनी ने फिर से 218 करोड़ रुपीस का शानदार प्रॉफिट कमाया। तो कंपनी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है लॉस प्रॉफिट का है, लेकिन जिस तरह से अब कंपनी की कारोबारी गतिविधियां बढ़ने लगी, अब कंपनी तेजी से अपने प्रॉफिट को बढ़ा सकती है। यही मौका है जब आप adani power में निवेश कर ले, ये एक तरह से आखिरी मौका है। बहुत तेजी से स्टॉक बढ़ने वाला है और जिस तरह से अभी इसमें लोगों का रुझान बढ़ा है, जिस तरह से आज वॉल्यूम बढ़ा है, ये बात साबित हो गई है कि स्टॉक बहुत तेजी से ग्रो करने वाला है, तेजी से आपके निवेश को बढ़ा सकता है। तो बिल्कुल मौका है खरीदारी करने का। फ्रेंड्स, कम्युनिटी सेंटीमेंट भी स्टॉक के साथ बना हुआ है। 74% बाय की कॉल है, 20% होल्ड की कॉल है, 6% सेल की कॉल है, मतलब 100 में से 84% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। एक बार इसके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। अगर यहाँ से स्टॉक स्लिप हो जाता है तो 129 पर फर्स्ट सपोर्ट मिलेगा और स्टॉक नीचे गिरा तो 127 तक जा सकता है। तीसरा सपोर्ट 125 का निकल के आ रहा है तो गिरावट में 125 जा सकता है, लेकिन पॉजिटिव माहौल बना तो 134 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करते ही 137 तक स्टॉक जा सकता है। इसको पार किया तो फिर 139 की प्राइस देखने को मिलेगा। बिल्कुल 140 के ऊपर जाने को तैयार है और इस बार लगता है कि ये नई हाई भी बना देगा। तो बिल्कुल निवेश करें आप इसमें फाइव ईयर के लिए होल्ड करके स्टॉक को। मुझे लगता है कि ये आराम से 1000 को टच कर सकता है, उससे पहले भी आ सकता है ये टारगेट, लेकिन आप पाँच साल के नजरिए के साथ निवेश करें। जैसे भी अगर आप बैंक में भी तो एफडी करते हो, यहाँ पे आपका निवेश भी सुरक्षित है और निवेश कई गुना बढ़ भी सकता है। बिल्कुल इन्वेस्टमेंट करें, यहाँ पे आपका निवेश बहुत तेजी से ग्रो कर सकता है। चलेंगे हम reliance industries की तरफ। बहुत ही शानदार स्टॉक है इस समय खरीदारी के लिए। इस बार जो बाजार में तेजी बनेगी उसको लीड reliance industries ही करने वाला है। यहाँ पे आज प्राइस की बात करें तो 2593 पर स्टॉक आ चुका है, जहाँ पे 0.59% की तेजी देखने को मिल रही है। और इसकी परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो 23 अप्रैल को यानी एक साल पहले ये 1904 के आसपास था, 1900 के आसपास स्टॉक मिल रहा था, अभी 2600 के आसपास मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुका है। और फ्रेंड्स, अगर हम पिछले एक महीने की इसकी प्रदर्शन को देखें तो 8 मार्च को ये 2235 पर था, काफ़ी अच्छा रिटर्न ये दे चुका है और बहुत ही शानदार तरीके से स्टॉक दौड़ रहा है।
52 वीक का लो इसका 1876 का है और 2751 इसका 52 वीक का हाई है। फिलहाल स्टॉक 2600 के आसपास आ चुका है, तो इस बार ये बिल्कुल नई हाई बनाने को तैयार है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि reliance industries के साथ में जो प्लस पॉइंट है उसको हमें ध्यान रखना है। एक तो ऑयल और गैस की प्राइस जो बढ़ रही है उसका फ़ायदा इसको मिल रहा है, वो ऑल टाइम हाई पे ऊपर चल रही है, तो इसका फ़ायदा इसको मिल रहा है क्योंकि ऑयल रिफाइनरी है सबसे बड़ी इनकी। और इस समय जो टेलीकॉम बिजनेस है इनका, जियो का, उसको जियो पॉलिटिकल जो टेंशन चल रहा है उससे उसका कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। इस वजह से टेलीकॉम सेक्टर भी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। साथ में जो रिटेल बिजनेस है वो भी इनका तेज़ी से ग्रो कर रहा है और बहुत सारे बिजनेस टाइप भी कर रहे हैं। जैसे कि आपको पता ही होगा, इन्होंने अभी अभी सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ का अधिग्रहण किया है। इससे पहले उन्होंने आलोक इंडस्ट्रीज का अधिग्रहण किया। तो टेक्सटाइल सेक्टर में कंपनी का कारोबार बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। टेक्सटाइल सेक्टर को पीएलआई स्कीम का भी फायदा मिल रहा है। ये सारी बातें हैं जो रिलायंस के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट साबित हो सकता है, आने वाले समय में उनके शेयर होल्डर को भी फायदा हो सकता है। फ्रेंड्स, एक और बहुत बड़ी खुशखबरी रिलायंस के लिए निकल के आ रही है। गवर्नमेंट ने एक जो पीएलआई स्कीम लॉन्च की है एडवांस केमिस्ट्री सेल के लिए, यानी बैटरी स्टोरेज के लिए। तो इसमें रिलायंस की जो कंपनी है रिलायंस न्यू एनर्जी सोलर, जो रिलायंस ग्रुप की सब्सिडरी कंपनी है, उसको सिलेक्ट कर लिया गया है। यानी जो 18,100 करोड़ रुपीस की जो पीएलआई स्कीम के तहत इनको इंसेंटिव दी जाएगी, उसमें इस कंपनी का सिलेक्शन हो गया रिलायंस का। तो आने वाले समय में बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है कंपनी को। तो जैसे कि रिलायंस ने जो अपनी नई शुरुआत कर दी है रिलायंस के रिन्यूएबल एनर्जी के बिजनेस में, अब वहाँ पर भी इनको बहुत सारा बेनिफिट मिलने वाला है और इस क्षेत्र में भी कंपनी बहुत आगे जाने वाली है। तो आप देख लो कि इनका पोर्टफोलियो बहुत मजबूती से आगे बढ़ रहा है। ये टेक्सटाइल सेक्टर में भी बड़े खिलाड़ी बन के उभर रहे हैं, साथ में क्लीन एनर्जी ग्रीन एनर्जी के बिजनेस में भी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं और इनका रिफाइनरी का बिजनेस तो तेज़ी से आगे बढ़ ही रहा है। और जिस तरह से reliance industries का कारोबार बढ़ रहा है, वो एक बात समझ में आ रही है कि ये स्टॉक यहाँ पे रुकने वाला नहीं है, ये एक लंबी रेस का घोड़ा है। फ्रेंड्स, अगर फंडामेंटल चेक करें हम reliance industries के, तो करीब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा seventeen lakh forty five thousand one hundred nineteen crore rupees का इनका मार्केट कैप है और इनका पी रेशियो है thirty four point two nine, P B ratio है टू पॉइंट थ्री थ्री का, इंडस्ट्रीज का पी निकल के आता है eight point zero five, R O E इनका एट पॉइंट फाइव टू का है और ई पी एस इनका एट्टी सिक्स पॉइंट एट सेवन है और डिविडेंड कंपनी देती है zero point two seven percent का, बुक वैल्यू one thousand one hundred seventy का है। तो बहुत ही शानदार फंडामेंटल है और ऐसे फंडामेंटल के साथ तो आपको निवेश करना ही चाहिए। कंपनी के अगर प्रॉफिट को हम देखें तो दिसंबर 2020 में thirteen thousand one hundred one crore rupees का प्रॉफिट कंपनी को मिला था। मार्च में बढ़कर thirteen thousand two hundred twenty seven crore rupees हो गया। जून में twelve thousand two hundred seventy three crore rupees का प्रॉफिट, सितंबर में thirteen thousand six hundred eighty crore rupees का प्रॉफिट और दिसंबर में अब कंपनी ने कमाल कर दिया, प्रॉफिट बढ़कर eighteen thousand five hundred forty nine crore rupees तक पहुंच गया। तो जो लगातार थर्टीन थाउजेंड के आसपास इनका प्रॉफिट चल रहा था वो सीधा एटीन थाउजेंड पर पहुंच गया। तो दिसंबर में बहुत बड़ा जंप लगा है और इस बार का रिजल्ट है हमें और भी बेहतरीन होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो बिल्कुल यही मौका है, निवेश करें आप reliance industries में। अगर हम इसके कम्युनिटी सेंटीमेंट को देखें तो 84% बाय की कॉल है, 14% सेल की कॉल है, 2% होल्ड की कॉल है। तो आप ये देख लो कि 100 में से कम से कम 86% लोग इसको लेना पसंद करें, जो इसके लिए एक बहुत बड़ी अच्छी बात है।
एक बार इसके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। तो स्टॉक अगर यहाँ से स्लिप हो जाता है तो 2531 पर फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो फिर 2483 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो 2456 का है और ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं 2605 का फर्स्ट टारगेट है, इसको ब्रेक करते ही 2631 तक स्टॉक जाएगा। तीसरा जो टारगेट निकल के आ रहा है वो 2679 का, यानी जो इसकी पुरानी हाई थी उसको तोड़ने को बिल्कुल स्टॉक तैयार है और बुलिश जोन में स्टॉक का निवेश आपको करना चाहिए। फ्रेंड्स, आने वाले समय में, यानी अगर आप इसको सिर्फ दो साल के लिए भी होल्ड करते हो तो मुझे लगता है इस बार ये 5000 को टच कर सकता है। हो सकता है उससे पहले भी करे, लेकिन सिर्फ आप दो साल के लिए होल्ड कर लो, ये आराम से 5000 इस बार टच कर जाएगा। फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात यह है कि काफ़ी लोग हैं जो बोनस में इंटरेस्ट रखते हैं कि उनको बोनस चाहिए, तो बोनस अगर आपको चाहिए तो आपको गिल्डा फाइनेंस में निवेश करना चाहिए। गिल्डा फाइनेंस जो फिलहाल स्टॉक 103 के आसपास है, 1.08% की तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है, काफ़ी कंपनी मजबूत है। ये गिल्डा जो फाइनेंस है, ये इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो छः महीने पहले इसकी प्राइस 26.60 के आसपास थी, यानी छब्बीस रुपये का स्टॉक करीब 100 को क्रॉस कर गया। काफ़ी अच्छा स्टॉक दौड़ा है और कंपनी अब आपको वन वन के रेशियो में बो, बोनस देने जा रही है। तो बोनस का मतलब यह है कि आपके पास अगर एक, एक शेयर है तो उसके बदले में आपको एक शेयर बोनस दिया जाएगा, आपके दो शेयर हो जाएंगे। इनकी जो अनाउंसमेंट डेट थी वो थी चौदह दो दो हज़ार बाईस, एक्स डेट थी तीस तीन दो हज़ार बाईस, यानी इस महीने की तीस तारीख के पहले आपके डीमेट अकाउंट में शेयर होने चाहिए, तभी आपको बोनस मिल पाएगा। रिकॉर्ड डेट इकतीस तीन दो हज़ार बाईस निकल के आई है, तो बिल्कुल बोनस के लिए आपको निवेश करें। साथ में ये कंपनी जो फाइनेंस की कंपनी है बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है, प्राइस जिस तरह से बढ़ रही है उसमें निवेश का जरिया बनता है और इसमें आपको निवेश करना चाहिए। काफ़ी अच्छा लग रहा है स्टॉक। अब अगर आपको डिविडेंड में इंटरेस्टेड है तो अगर आपको डिविडेंड लेना है तो आपको धामपुर शुगर मिल्स में निवेश करना चाहिए। वैसे भी शुगर स्टॉक एक स्टॉक काफ़ी अच्छा दौड़ रहे हैं। फिलहाल स्टॉक 527 पर है, जहाँ पे 3.35% की गिरावट देखने को मिल रही है। इसकी परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो 29 नवंबर 2021 को, यानी दो तीन महीने पहले स्टॉक 273 के आसपास था। आप वहाँ से देख लो लगभग दुगना हो चुका है। काफ़ी अच्छा दौड़ा स्टॉक छः महीने में ही, यानी बहुत ही शानदार 77.04% का आपको पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिला है तीन चार महीनों के अंदर। फ्रेंड्स, अगर हम इसकी हाई देखें तो 538 तक जाके आ चुका है, फिलहाल 524 है, तो ये अपने हाई के आसपास है। 14 मार्च को गई थी ये हाई। अब इस समय आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्योंकि कंपनी आपको जाने देने वाली है डिविडेंड। 60% का डिविडेंड मिलेगा आपको, यानी पर शेयर आपको छः रुपये का डिविडेंड मिलने वाला है। और कंपनी ने अनाउंसमेंट किया था इसको पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस को, एक्स डेट रखी है इसकी तीस तीन दो हज़ार बाईस। तो इस महीने की तीस तारीख के पहले अगर आपके पास शेयर होंगे तो आपको बिल्कुल डिविडेंड मिल जाएगा और कंपनी मजबूत है और शुगर सेक्टर में आगे भी तेजी जारी रहेगी, तो आप निवेश कर सकते हैं। ये चारों कंपनियां बहुत ही मजबूत है, निवेश के लिए अच्छा बनता है। और फ्रेंड्स, यही मौका है जब आप reliance industries में निवेश कर लें। मैंने तो वैसे आपको लगातार बोला कि आपको अगर सेफ इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको रिलायंस में निवेश करना चाहिए। जब भी बाजार में भयंकर गिरावट भी होगी तो रिलायंस आपके निवेश को बचा के रखेगा। और आने वाले समय में टाट adani power बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला स्टॉक है, तो बिल्कुल निवेश करें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।